अब एक नजर अब तक की सुर्ख्यों पर शास्ट्री एल्टी को टीजीटी पदनाम देने की तयारी चार साल की बच्ची का काटा गला गंभीर हालत में किया गया टांडा रैफर हिमाश्र पर शास्ट्री और एल्टी विश्य की टीजीटी पदनाम के साथ टेट अध्यापक पात्रता परिक्षा करवाने की तयारी कर रहा है अगर सरकार शास्त्री और भाषा अध्यापक L.T. को TGT पदनाम देती है तो अध्यापक पात्रोता परिक्षा के लिए इनी पदनाम के साथ आवेधन मांगे जाएंगे इसके चलते इस बार टेट भी जून के बजाए जुलाई में करवाने की योचना है बता दे कि प्रदेश सरकार ने स्कूलों में तनाज शास्त्री और भाषा अध्यापकों को TGT पदनाम देने की बात कई है ऐसे में जून में होने वाली अध्यापक पात्रोता परिक्षा धरमशाला ने जुलाई के लिए स्थगित कर दी है स्कूल शिक्षा बोर्ट अब ल्टी और शास्त्री विशे की परिक्षा को TGT पदनाम के साथ करवाने की ही योचना बना रहा है अगर सरकार इस बार शास्त्री और भाशा ध्यापकों को TGT पदनाम की मंजूरी दे दे तो शास्त्री और भाशा ध्यापकों का टेट TGT पदनाम की साथ होगा अगली ख़बर के रुप करते हैं हिमाचर प्रदेश के हमेरपूर के डुबता के पास बरोहा ग्राम पंचायत में प्रवासी परिवार की चार वर्षे मासूम दरिंद्गी के साथ गला काटा गया बच्ची को गंबीर हालत में अस्पताल में भरती कराया गया जहां से उसे टांडा रेफर किया गया है पुलिस मामले की जांच में जुड़ गई है मासूम के पीता के बयान और लोगों की बाते आपस में मेल नहीं खारी इसलिए ये मामला संदिक बन गया है जानकारी के निसार पंचायर प्रतिनीदियों का कहना है कि गुरुआर को गाउं में प्रवासी परिवारों के बच्चे जोर-जोर से चलाने रहे थे खेतों में काम कर रहे हैं लोगों ने बच्चों को चिलाते हुए सुना जब उन्हें मौके पर बुलाया गया तो बच्चे चिलाते हुए कह रहे थे कि उनकी बेहन का गला उनके एक रिष्टेदार ने दराटी के साथ कार दिया है पिता मासूम को अस्पतार लेकर आया था मासूम बच्ची की मा और रिष्टेदार भी मौके सफरार हैं वहीं पिता ने अपने बयान में बेटी के चट से गिरने की बात कई है ऐसे में अब पुलिस मामले की चानबीन में जुट कई है पुरे इसकी छानबीन के बाद ही पूरे मामले का खुलासा हो पाएगा बताया जा रहा है कि मासूम की नसे भी शरीर से बाहर आ गई थी वहीं S.P. आकरिती शर्मा का कहना है कि माबाप के ब्यान के बाद ही सही कार्णों का पता चल पाएगा फिलहाल मासूम को नाजुक हालत में वेटिकल कॉलेज टांडा रेफर किया गया है N1 Live News में फिलहाल के लिए इतना ही बने रही हमारे साथ